तो फ्रेंड्स ये वीडियो जो है ये एक फ़ैन डिमांडेड कंपेयर वीडियो है। यहाँ पे आज मैं कंपेयर करूंगा Dimensity 7020 versus Snapdragon 750G। इसके पहले मैंने कंपेयर कर दिया है Dimensity 7020 versus 695 4 Gen 1 4 Gen 2 778G 778G plus and बाकी सारे प्रोसेसर के साथ। तो आज देखते हैं कि इन दोनों प्रोसेसर में से कौन सा प्रोसेसर होगा बेटर। हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है गौरव, आप देख रहे हैं Tech Room. वीडियो को स्टार्ट करता हूँ, बात करते हैं यहाँ पे अनाउंस डेट की। तो डायमेंसिटी अनाउंस हुआ था मई 2023 में, जबकि स्नैपड्रैगन थोड़ा पुराना प्रोसेसर है सितंबर 2020 में, बोल सकते हैं तीन साल पुराना प्रोसेसर है स्नैपड्रैगन। एंड अगर क्लास को देखा जाए तो दोनों ही जो प्रोसेसर आते हैं वो मिड रेंज में आते हैं, तो ये अच्छी बात है। एंड अगर मॉडल नंबर को देखा जाए, स्नैपड्रैगन का मॉडल नंबर अवेलेबल है S M seven two two five इसका मॉडल नंबर है। नेक्स्ट देखते हैं आर्किटेक्चर को। तो आर्किटेक्चर वाइज यहाँ पे दोनों ही जो प्रोसेसर आपको देखने को मिलेंगे वो है ऑक्टा कोर। डायमेंसिटी में यहाँ पे फर्स्ट कोर 2.2 गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक मिलेगा कॉर्टेक्स A78 के साथ, सिक्स कोर 2 गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक मिलेगा कॉर्टेक्स A55 के साथ। तो यहाँ पे जो दो कोर हैं परफॉर्मेंस के लिए हैं, यहाँ पे 2.2 पे क्लॉक है, बाकी सिक्स कोर बैटरी एफिशिएंसी वाले हैं, 2 गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक है। स्नैपड्रैगन को देखा जाए तो यहाँ पे स्नैपड्रैगन में वही है, टू कोर 2.2 पे क्लॉक है, बट यहाँ पे कॉर्टेक्स A77 है जो कि स्लाइटली कॉर्टेक्स A78 से पीछे रहता है। And six core battery efficiency वाले हैं, 1.8 पे क्लॉक है जो कि 2 गीगाहर्ट्ज़ से तो कम ही है। एंड यहाँ पे कॉर्टेक्स A55 आपको सिमिलर देखने को मिलता है, जैसा कि Dimensity 7020 में देखने को मिलता है। बात करें फ्रीक्वेंसी सपोर्ट की तो डायमेंसिटी एंड स्नैपड्रैगन दोनों ही आपको सेम पे क्लॉक देखने को मिलेंगे, 2200 मेगाहर्ट्ज़ की स्पीड पे चलते हैं। वहीं पे अगर फैब्रिकेशन को देखा जाए तो जिसका भी फैब्रिकेशन जितना स्मॉल होगा वो प्रोसेसर उतना ही बेटर होगा बैटरी लाइफ एंड परफॉर्मेंस में। तो जो डायमेंसिटी है वो six nanometer T S M C based technology के साथ आता है and Snapdragon eight nanometer T S M C based technology के साथ आता है, मतलब यहाँ पे डायमेंसिटी थोड़ा बेटर रहेगा। अब देखा जाए यहाँ पे ग्राफिक्स सपोर्ट को, तो इन गेम ग्राफिक्स का सेम सपोर्ट हो सकता है, बट ग्राफिक्स परफॉर्मेंस डिफरेंस रहती है, तो ये जीपीयू पे ही डिपेंड करेगा। आगे मैं आपको थ्री डी मार्क बताऊंगा एंड गेमिंग ग्राफिक्स सपोर्ट भी बताऊंगा, तो वीडियो देखते रहिए। बात करें अब यहाँ पे डायमेंसिटी का, तो डायमेंसिटी मिलेगा I M G B X M eight two fifty six, जिसका आर्किटेक्चर पावर we are है। वैसे ही आपको डायमेंसिटी 930 में भी देखने को मिल जाता है। एंड जो Snapdragon 750G है इसमें मिलता है एडनो 619, इसका आर्किटेक्चर एडनो 600 है। तो यहाँ पे ये बोल सकते हैं एडनो 619 थोड़ा वीक जीपीयू है I M G B X M के सामने, आगे थ्री डी मार्क्स से समझ में आएगा। एंड बात करें यहाँ पे जीपीयू फ्रीक्वेंसी सपोर्ट की, तो जो डायमेंसिटी है वो 900 मेगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक चलता है एंड जो स्नैपड्रैगन है वो 825 मेगाहर्ट्ज़ सपोर्ट देता है। Next floating point support number को देखते हैं तो जो डायमेंसिटी है वहाँ पे आपको 260 गीगाफ्लॉप्स की स्पीड शो कराएगा एंड जो स्नैपड्रैगन है वो 422.6 गीगाफ्लॉप्स की स्पीड शो कराएगा। मतलब फ्लोटिंग पॉइंट नंबर में तो स्नैपड्रैगन स्लाइटली बेटर रहता है।
मेमोरी टाइप सपोर्ट को देखते हैं तो मेमोरी टाइप सपोर्ट में डायमेंसिटी का सपोर्ट जो आता है वो L P D D R five का रहेगा, मतलब बेटर रैम टाइप यहाँ पे आपको मिल जाएगी डायमेंसिटी के साथ, जिसकी रैम फ्रीक्वेंसी 2750 है। बट यहाँ पे जो फोन आता है वो L P D D R four X RAM type support के साथ आता है, जिसकी रैम फ्रीक्वेंसी भी थोड़ी कम रहती है two thousand one hundred and thirty three megahertz. While जबकि स्नैपड्रैगन में आपको जो मिलेगा वो L P D R four X का मैक्सिमम सपोर्ट ही मिलेगा एंड इसकी RAM frequency two thousand one hundred and thirty three megahertz की होगी। तो अगर फ्यूचर फ़ोन को अगर आप प्लान कर रहे हैं फिर फ्यूचर प्रोसेसर के रूप में इसे देख रहे हैं तो डायमेंसिटी थोड़ा बेटर रहेगा। एंड अगर स्टोरेज टाइप सपोर्ट को देखा जाए तो जो डायमेंसिटी इसमें मैक्सिमम यूएफएस 3.1 मिल जाता है, 4 में आपको यूएफएस 2.2 का सपोर्ट मिलेगा। बाकी स्नैपड्रैगन की बात करें तो इसमें यूएफएस 3.0 मिलता है। एंड हाँ, हाँ अगर इस नजरिए से कंपेयर किया जाए कि फ्यूचर प्रूफ है तो यूएफएस 3.1 ज़्यादा बेटर रहता है यूएफएस 3.0 के कंपेयर में। 4 में अगर आपको यूएफएस 3.1 एंड ये L P D D R five का सपोर्ट मिलता है तो काफ़ी बेटर परफॉर्मेंस निकल के आएगी। गेमिंग परफॉर्मेंस को देखते हैं तो गेमिंग परफॉर्मेंस में जो डायमेंसिटी का डेटा मैंने मोटोरोला के G54 से लिया है, अंडर 15,000 फ़ोन है ये। वहीं पे Snapdragon 750G का डेटा मैंने Mi 10i से लिया है, ये भी अंडर 15,000 बोल सकते हैं। बात करें यहाँ पे फ्री फायर मैक्स की तो दोनों जो प्रोसेसर आते हैं वो 40 मैक्स हाई सपोर्ट करते हैं। एंड यहाँ पे जो Snapdragon 750G है ये आपको सैमसंग के F23 पे भी देखने को मिल जाता है। नेक्स्ट यहाँ पे देखते हैं बैटल ग्राउंड मोबाइल इंडिया, तो इसमें भी आपको सेम ग्राफिक्स देखने को मिलेगी 40 एच डी हाई वाली। एंड अगर कॉल ऑफ ड्यूटी को देखा जाए तो यहाँ पे भी वही रहेगा, 40 हाई मैक्स सपोर्ट मिलेगा डायमेंसिटी में एंड स्नैपड्रैगन में वेरी हाई के साथ वेरी हाई। तो स्लाइटली वन स्टेप अगर प्लस आप आगे जाएंगे तो इसमें वेरी हाई के साथ वेरी हाई सपोर्ट मिल जाएगा, बट वन स्टेप नहीं है तो हाई के साथ मैक्स आपको गेम प्ले करना पड़ेगा। नेक्स्ट देखते हैं वीडियो कैप्चर वीडियो प्लेबैक, तो यहाँ पे थोड़ा डिफरेंस देखने को मिलेगा। स्नैपड्रैगन दोनों में ही लीड करेगा फोर के एट थर्टी एफ एस के साथ, जबकि डायमेंसिटी में मैक्सिमम टू के का ही सपोर्ट दिया गया है at the rate thirty F S. तो अगर आपको फोर के वीडियो शूट करना पसंद है तो स्नैपड्रैगन प्रीफर कीजिएगा, अदरवाइज आप डायमेंसिटी की तरफ भी जा सकते हैं। नेक्स्ट डिस्प्ले, यहाँ पे रेजोल्यूशन की बात करें तो दोनों ही प्रोसेसर सेम सपोर्ट करते हैं two thousand five hundred twenty into ten eighty pixels के साथ। दोनों के पास एन पी यू भी आते हैं, स्नैपड्रैगन में हेक्सागन 694 का सपोर्ट आता है। यहाँ पे कनेक्टिविटी वाइज दोनों ही जो प्रोसेसर आते हैं वो 5G सपोर्ट करते हैं। एंड यहाँ पे जो 4G सपोर्ट की बात किया तो दोनों ही प्रोसेसर में आपको एल टी कैट 18 का सपोर्ट मिल जाएगा। तो कनेक्टिविटी में यहाँ पे कोई डिफरेंस नहीं है। एंड अगर ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी को देखा जाए तो डायमेंसिटी में 5.2 आएगा, जबकि स्नैपड्रैगन में 5.1 आता है। तो यहाँ पे हल्का सा आपको पीछे कनेक्टिविटी देखने को मिली ब्लूटूथ में, बट इतना कोई मायने नहीं रखेगा, 0.1 की टेक्नोलॉजी है। बट यहाँ पे जो वाईफाई की टेक्नोलॉजी है उसमें स्नैपड्रैगन लीड करेगा, जो कि वाईफाई 6 के साथ है एंड डायमेंसिटी वाईफाई 5 के साथ है। तो प्लस वन पॉइंट स्नैपड्रैगन को इधर मिलता है, इधर minus one point, minus point one point. तो बोल सकते हैं कि स्नैपड्रैगन कनेक्टिविटी के मामले में थोड़ा बेटर रहता है।
अब बात करें यहाँ पे बेंचमार्क स्कोर्स की, तो Geekbench को समझते हैं, तो उससे आपको आइडिया भी लगेगा कि प्रोसेसर में कितना डिफरेंस हो रहा है। तो जो सिंगल कोर परफॉर्मेंस टेस्ट है Dimensity का वो 881 रहता है, वहीं पे स्नैपड्रैगन का 874 रहता है। जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग वीडियो में भी बताया कि A78 and 877 में ज़्यादा कोई बड़ा डिफरेंस नहीं है। यहाँ पे A78 हाँ बेटर है, बट A77 भी अच्छा प्रोसेसर है, तो इसलिए यहाँ पे लगभग सेम ही स्कोर रहता है, कभी 750 आ गई, कभी 7020। एंड अगर मल्टी कोर परफॉर्मेंस को देखा जाए तो जो 7020 इसमें 2277 स्कोर करेगा एंड जो स्नैपड्रैगन इसमें 2077 स्कोर करेगा, because यहाँ पे frequency and Cortex A78 ज़्यादा कोर्स मिल जा रहे हैं, मतलब दो कोर हैं एंड कॉर्टेक्स A78 भी है, एंड इसमें जो इसकी बाकी फ्रीक्वेंसी क्लॉक स्पीड है वो भी थोड़ी बेटर है, तो यहाँ पे हल्का सा नंबर बेटर हो जाता है। नेक्स्ट अब Antutu बेंचमार्क स्कोर को देखा जाए तो Antutu में इस बार यहाँ पे जीपीयू भी काउंट होता है and RAM ROM input output ये सब भी काउंट किया जाता है। तो जो Dimensity इसमें 4,65,000 का स्कोर आता है, क्लोज कभी कभी 5 लाख भी जाता है, रैम वेरिएंट पे डिपेंड करता है। एंड जो Snapdragon 750G है ये आपको 4,37,000 तक का स्कोर दे पाएगा। वहीं पे देखा जाए थ्री डी बेंचमार्क स्कोर को, जो कि बेसिकली जीपीयू टेस्ट है, तो Dimensity का जो स्कोर आता है वो 2462 रहेगा एंड जो स्नैपड्रैगन का स्कोर है 1095 रहता है। मतलब यहाँ पे आपको जो ग्राफिक्स देखने को मिलेगी वो लोअर रहेगी as compare to Dimensity 7020। Next conclusion को देखा जाए तो 7020 का यहाँ पे आपको परफॉर्मेंस एंड gaming का देख के काफ़ी हैरानी होगा। तो स्टार्ट करते हैं यहाँ पे सीपीयू की परफॉर्मेंस के साथ। तो जो Dimensity 7020 है 35 स्कोर करेगा एंड स्नैपड्रैगन का स्कोर 31 है। यहाँ पे कुछ वीडियो में मैंने यहाँ पे पिछले वाले वीडियोस में आपको 41 दिखाया था, तो 35 मैंने कर दिया because new processor भी आ चुके हैं मार्केट में, तो उसके कंपेयर में यहाँ पे जो Dimensity 70320 है ये थोड़ा कम स्कोर कर रहा है, 35 तक जा रहा है। वहीं पे सेवन जीरो सेवन फिफ्टी जो है ये 31 का स्कोर करेगा because में कॉर्टेक्स A77 का सपोर्ट आता है। एंड अगर gaming परफॉर्मेंस को देखा जाए तो जो Dimensity है ये 23 का स्कोर करता है, वहीं पे जो स्नैपड्रैगन है ये 24 का स्कोर करता है। मतलब यहाँ पे आपको बेटर इन गेम ग्राफिक्स की वजह से gaming परफॉर्मेंस में 750 थोड़ा बेटर मिल रहा है, बट अगर एक्चुअल परफॉर्मेंस की बात करें तो Dimensity अच्छे प्रोसेसर है gaming में। नेक्स्ट अब देखते हैं यहाँ पे बैटरी लाइफ सपोर्ट को। तो बैटरी लाइफ सपोर्ट में Dimensity का जो स्कोर है 84 स्कोर रहेगा, स्नैपड्रैगन का स्कोर 74 रहेगा, because जो Dimensity है वो यहाँ पे 6 नैनोमीटर टेक्नोलॉजी के साथ आएगा एंड स्नैपड्रैगन जो है वो 8 एन एम टेक्नोलॉजी के साथ आता है। तो यहाँ पे आपको थोड़ी कम बैटरी लाइफ देखने को मिलेगी स्नैपड्रैगन में। ओवरऑल विनर प्रोसेसर की ही बात कर ली जाए तो जो Dimensity है वो 41 पे रहेगा क्लॉक एंड जो स्नैपड्रैगन है वो 39 का स्कोर करेगा आउट ऑफ 100। तो अब यहाँ पे बात किया जाए कि 41 39 में दो नंबर का गैप कैसे आ रहा है, तो देखिए जब स्नैपड्रैगन की बात किया जाए इसमें आपको 4K का सपोर्ट मिल जाएगा जो कि प्लस पॉइंट इसे बना देता है। इसमें 6 वाली वाईफाई कनेक्टिविटी मिल जाती है, मतलब वाईफाई 6 का सपोर्ट मिल जाएगा। एंड यहाँ पे जो स्नैपड्रैगन का कुछ भरोसा बोल सकते हैं, वो मिल जाता है। वह भी डायमेंसिटी भी काफ़ी अच्छा प्रोसेसर है। यहाँ पे आपको कॉर्टेक्स ए सेवेंटी एट का सपोर्ट मिल जाएगा, L P D D R five का रैम टेक सपोर्ट मिल जाएगा, यू एफ एस 3.1 का सपोर्ट मिल जाएगा। प्लस यहाँ पे एक जो माइनस पॉइंट इसे बनाता है, इसमें टू के का सपोर्ट है, तो यहाँ पे थोड़ा पॉइंट बढ़ जाता है डायमेंसिटी की तरफ, बाकी स्नैपड्रैगन दो अंक पीछे चला जाता है। तो स्नैपड्रैगन एंड डायमेंसिटी अगर आप ले रहे हैं तो दोनों ही के स्मार्टफोन मैंने लिंक में डाल दिए हैं, Amazon Affliate link, तो आप वहाँ से बाई कर सकते हैं। विनर प्रोसेसर तो Dimensity 7020 ही रहेगा, बिकॉज यहाँ पे परफॉर्मेंस बेटर आ रही है, ग्राफिक्स बेटर है, बैटरी एफिशिएंसी भी बेटर है और आपको चाहिए भी यही। कनेक्टिविटी का वाईफाई 6 से ज़्यादा कुछ नाता नहीं है, बेटर तो रहता है बट नहीं भी रहेगा तो ओके ओके है, कोई बात नहीं। तो winner processor Dimensity 7020 buy करना है तो जरूर चेकआउट कीजिएगा लिंक। वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thanks for watching.